प्रिप्रियुक्षा प्रिप्रेश्ट नूबर 4 डिया वाले हैं अप्लिकिशिन और बाइट-सेवट लो पिसला लेक्ट्टर था आपने देखा था अब उसी कुछ एप्लिकिशन को दिल करेंगे तीक है बाइट-सेवट लो में अपने देखा कि वायाट-सेवटलो क्यों आ सब्सक्राइब वह जो फॉर्मूला था उस फॉर्मूले को उपन यूज करेंगे और मेंगनेटिक फिल निकालेंगे अलग-अलग के टेगरी के लिए तो सबसे पहले इस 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 तो यहां को टो जिसकी तो इस पूर्ट से क्या है आर प्रण क्या होगा एक समॉल एलिमेंट मान दिया है ले चोटा सानी में इस देल की वज़े से सब्सक्राइब करें यहां तक क्लिया है यहां तक तो कोई डाउर इसमें नहीं होगा अब कि यहां पर क्या करना है यहां पर अपन को मैंनेटिक निकाले अब यह थोग कि इसद शुटा ने इसके साथ इंगल बनाएंगा यह इंगल बनाएगा 90 दिग्री का कितना इंगल बनेगा 90 दिग्री का तो यहां से अपने पर दीबी क्या आजाएगा अब इसके आगे अब देखते हैं डीबी इसके नाद बाइट लिए अच्छी कि यह कि छोटे से एलिमेंट के लिए लेकर अपन को तो पूरे क्या करेंगे इसके लिए इसके लिए करते हैं इसके लिए इस इक्वेशन को अपन क्या करदेंगे करेंगे तो छोटे-छोटे एलिमेंट जोड़के क्या अपनी बढ़ जाएगे तो यहां से अपने पास जो मेंगनेटिक फिल्ड आएगी डैट इस टोटल मेंगनेटिक फिल्ड को आपन मालने पे कितनी हैं वह किसके इक्वल हो जाएगी इंटिग्रेशन आफ दीग्रेश शक्त लिदा प्रक्राण और इसके आगे तहानी रहते हैं कि इसके बास तो और आप देख सकते हैं और R की वेल्यू भी यहां पर फिक्स जो अपने ले चुके यह जो DL है, DL ही यहां पर चेंज रहा है, तो अपनको इंटेग्रेट किसको करना है, DL को करना, क्ली हो जाएगा, यह जो एक एक इसके बाद करें अगे, तो B is equals to mu not I by 4 pi R square, अब अपन पर क्या करना है, DL को इंटेग्रेट करना, क्यों देखें चोटे-चोटे-चोटे-दिल को इंटेग्रेट करेंगे, तो इसके बाद देखें तो यह जाएगा यह जिए इसके बाद देखें तो यह जाएगा यह जो जाती है कि इसके डारेक्षिन बताओ तो आपन क्या बताएंगे डायरेक्शन अब डायरेक्शन किसा बताएंगे सिंपल है डायरेक्शन ओफ डायरेक्शन ओफ मेगनेटिक इसकी जो एक्सिस है इसका डायरेक्शन होगा और वह अपने पास इसमें दो कंडिशन और यहां पर इसके करन कई और को यूँ स्य्वारेक्शन करेंगे एडायरेक्शन टेल्किक मेरा तो अगर डायख्षक्षन केसा है डायरेक्शन स्क क्टोव Vai besteht कि अन्दर के टारफ होगा तो यह लिद्धी आपने यह पे F opard is rolling if the current is flowing फ्लोईइं और in the in the current is flowing in the clockwise direction, clockwise direction, then the direction of magnetic field, then the direction of magnetic field is along the axis of coin inverse. किस तरफ होगा अंदर की तरफ होगा अब अगर अगर अपन डारेक्शन ओपोजिट लेते करण का मालिए यह करण अब एसे ना जाते हैं किसे जाता करण का डारेक्शन यह हो जाता है करण का डारेक्शन चेंज़ जाता है और हपन को क्या करना पड़ते हैं चेंज़ दैरेक्शन कर अब इसको मिंग रखने तक है कर रहा है थंप कर रहा है आउट वाइड की तरह पॉइंट करा है तो अब क्या जिससे पहले इनवर्स सब्सक्रार में यह क्या हो जाएगा आउट्वर्स हो जाएगा इस लिए पी is flowing in the anti-clockwise in the anti-clockwise direction then the direction of magnetic field is along the axis of coil in outward direction from the axis of coil in inward direction in inward direction clear rate तो यह अपन नहीं इसके अपन नहीं इसके अपन ने डारेक्शन किसे बता है राइट है अगर क्या कर रहा है clockwise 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 तो करन का डारेक्शन का अधर की तरफ लेकिन अगर अगर anti-clockwise है तो डारेक्शन किसे जाएगा बाट की तरफ होफ़ली यह जिद आपको क्या हो जाएगी क्लियर होगे होगी आज के लिए इतना ही थैंक यू कर दो कर दो में लिए झाल झाल